असलाम वालेकुम दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग उमीर करता हूँ आप सब खेर खेर यह से होंगे दोस्तों बहुत सारे आप लोगों के सवाल आ रहे हैं इतने सवाल आ रहे हैं इतने के यार मैं तंग आ गया हूँ एक एक को रिपलाई दे कर एक एक को बता बता कर तो मैंन में रिजिस्टर करना है, तमाम आपके सवालों के जवाब इस वीडियो में है, तो आपने इस वीडियो को एन तक देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना, अगर आप अपने मुबाइल को बचाना चाते हैं, तो चलते हैं, अपने टॉपिक की जाने, उससे पहले आप लोगों है, मेरा फिला मुबाइल है, मेरे मुबाइल के चार्जिस कितने होंगे, रिजिस्टर करने के, मेरे मुबाइल के चार्जिस कितने होंगे, रिजिस्टर करने के, तो भाई सबसे पहले आप लोगों को बता दू, इससे पहले मैंने एक वीडियो डाली है, जिसमें मैंने प्धिंद और पीक्ट के आपको यह वीटईयो तो उसमें आप लोगों को ठरीका कार बताइथा के वेरिफाइड चेक करना और आपने इसको डिवाइज को वेरीफाइड करना दोनों तरीके बताएतेज मैंन गते Nee होंगे वेरिया उसके रिजिस्टर करवाने के मेरे मुबाइल के रिचार्जिस कितने होंगे भाई आप जब वो तरीका करोगे तरीका कार तमाम करोगे अगर एक मुबाइल हैं या passport नहीं हैं तो फिर आपके charges लगेंगे अब आपका मैंन सवाल होता है कि हमारी charges कितने लगेंगे भाई charges आपके उतने ही लगेंगे जितने वो PTA बताएगा जब आप register का और सारा मतलब वो option खोलोगे न पेड़ वाला option सेलेक्ट करोगे उसके पाद अपनी device का IMEI नंबर जैसे उसमें डालोगे न आप तो उसके पाद अगला जो procedure आएगा उसमें method आ जाएगा payment pay करने का उसके साथ साथ आपको payment का बता दिया जाएगा कि आपके मुबाइल के इतने charges हैं उसमें यह आप मेरे से पूछें या फिला से पूछें ऐसा नहीं है आप जब अपना IMEI नंबर डालते हैं ना उसमें PTA registration वेब साइट में जब आप रिजिस्टर करते हैं तो तब वो PTA बता देता है आपको payment method के थ्रो के आपके इतने charges हैं और इस तरह आपने यह pay करने है उसके इलावा अब तो दूसरा PTA ने नया एलान कर दिया है कि आप अपने मुबाइल जो है किसी भी franchise से भी जाकर अपने devices जाकर किसी भी franchise से भी register करवा सकते हैं जैसे जोंग, योफोन, टैलीनौर और मूबलिंग वगरा इन जाकर फ्रंचाइज से भी जाकर आप अपनी devices register करवा सकते हैं तो वो आपको franchise वाले भी बता देंगे कि आपके मुबाइल के charges कितने हैं अब दूसरी बात आती है कि भाई मेरा मुबाइल बंद हो चुका है क्या मेरा मुबाइल ओन होगा जी बिल्कुल होगा क्यों नहीं होगा भाई देखें जो मुबाइल आपके बंद हो गए हैं जो के पहले ऐसा था ना के जो devices के tax नहीं pay किये गए थे जब पहले devices sale किये गए हैं उनके tax pay नहीं किये गए तो पुराने जो माडल हैं जो पुराने लोग यूज कर रहे थे वो तमा मुबाइल पीटिये ने बंद कर दिये हैं क्योंकि उसके tax pay नहीं किये थे यह 2019 में नया जो rule आया था जिसमें pay करना लाजम पीटिये से उसके बाद आप मुबाइल यूज कर सकते हैं अब जो मुबाइल नियू लेंगे आप जहां से मार्कीट से जो भी तो वह आपके बंद नहीं होंगे वह already companies जो है tax pay करके verified करवा के फिर sale करती है अगर आपका मुबाइल आता है बाहर से सौदिया दुबई या कह रिए बम जाएंगा और जो पुराणी कृते हैं जैसे के पहले क्टे आती थी मिन या कि तरह दर महर्ती हो है कि वह तो वह सकते हैं तो आपके ये कह बता से राब्ता करना फुक्ता करने के दो तरीचेंगे मिय दो टरीके naught कर सकते हैं मेल गनान कर सकते हैं इसके अलाव कर सकते हैं अपना मुबाइल का आइं या नम्बर सेंड करते तो तो उसके रिप्लाइ में आपको मेल आजाएगा, जिसमें आपको वीडियो बता देगी, किस तरा आपने पे करने हैं, ताकर आपका मुबाइल ओन हो जाए, रियक्टिव हो जाए, और आप अपना मुबाइल चला सकें, तो यह बाते करनी थी आप लोगों से, आप लोगों के सब्सक्राइब कर दो मिलता है कि जी नेक्ट वीडियो में तब तक के ले देजिए अजयादत अलाव देजिए